दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's The News. Maharashtra के सीएम Uddhav thackeray की मुश्किलें लगातार एक के बाद एक बढ़ती ही जा रही है, लेकिन इन्हीं सब चीज़ों के बीच में बीजेपी की चार राज्यों में जीत के बाद devendra Fadnavis के द्वारा एक बहुत ही बड़ा ऐलान किया गया है। devendra Fadnavis ने मीडिया से बात करते हुए Fadnavis ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि हमने जो है एक जी-, जीत की ये जो खुशी थी उसको एक दिन की थी, हमने इसको मनाया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि अब जो है हम पूरी तरह से शांत बैठ जाएंगे। उन्होंने महाराष्ट्र सरकार यानी Uddhav thackeray को चेतावनी देते हुए बोला है कि अब जो है हमारा संघर्ष एक बार फिर से शुरू होगा और महाराष्ट्र में जो भ्रष्टाचार फैला हुआ चारों तरफ से, महाराष्ट्र के जो लोग भ्रष्टाचार में फंसे हुए हैं उनको जो है भ्रष्टाचार से जल्द ही हम बाहर निकालेंगे। उनके द्वारा दा-, दावा किया गया है, चेतावनी दी गई है कि जल्द ही महाराष्ट्र में जो सत्ता में अभी काबिज हैं उनको जो है सत्ता से उखाड़ कर फेंक दिया जाएगा और वहां पर बीजेपी की सरकार बनेगी। आपको बता दूं कि उनके द्वारा बोला गया है कि एक दिन की खुशी थी जो कि हमने, ए, पूरी तरह से उसको मनाया है, लेकिन आज रात से फिर से हम इस पर काम करना शुरू कर देंगे। ओबीसी, किसानों, खेतिहर मजदूरों, महिलाओं, दलित आदिवासियों को न्याय दिलाने के लिए महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ में हम फिर से संघर्ष शुरू करेंगे। भ्रष्टाचार के चंगुल से निकालने की जिम्मेदारी मुंबई की जो है वो हमारी है और हम इससे जो है कहीं पर भी पीछे नहीं हटेंगे। ये बात सीधे-सीधे devendra Fadnavis के द्वारा बोली गई है और उनके द्वारा बोला गया है कि जल्द ही महाराष्ट्र में जो सत्ता है वो बदलेगी और महाराष्ट्र की सत्ता में बीजेपी जैसे ही आएगी सारा का सारा चीज़ जो है पहले की तरह से ठीक हो जाएगा, ऐसा जो है devendra Fadnavis के द्वारा दावा किया जा रहा है। मतलब कि devendra Fadnavis के द्वारा दावा किया जा रहा है कि महाराष्ट्र में इस टाइम भ्रष्टाचार काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है और इसके पीछे का रीजन उन्होंने महाराष्ट्र सरकार यानी Uddhav thackeray government को बताया है। तो इनके द्वारा अब दावा किया गया है कि अब बीजेपी ने पहले ही चार राज्यों में जीत हासिल कर ली है और अब जो है आने वाले टाइम पे महाराष्ट्र में भी यही होगा और Uddhav thackeray की कुर्सी भी नहीं बचेगी, उनको भी अब उनकी भी कुर्सी अब जो है खतरे में है। बाय the way, आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।